यदि आप किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, जैसा कि मैंने आपसे कहा, यदि आप SSC की तैयारी कर रहे हो या फिर एचएसएससी है या फिर आपका CDS है, क्या कहा बाबू, CDS है या फिर आपका एनडीए है, यदि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपका एक बहुत ही डिमांडिंग क्वेश्चन है, वो क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए, एग्जाम में कई बार आया है। मैंने आपसे क्या कहा, जो ये वर्ड है आपका Many, क्या कहा बाबू, Many जो वर्ड है, आपको पता होगा, आप जानते होंगे कि Many गर्ल्स बहुत सारी लड़कियां, Many बॉयज बहुत सारे लड़के। Many का अर्थ, Many का जो अर्थ है वो आपका प्लूरल फॉर्म में होता है, जैसा कि आपको पता है। कैसे, जैसा कि आप जानते हो Many का जो अर्थ है वो प्लूरल फॉर्म में होता है। कह तो कहने का मतलब Many के बाद आपका प्लूरल नाउन चाहिए। क्या चाहिए, प्लूरल नाउन चाहिए। उसके बाद मैंने आपसे क्या कहा, जब प्लूरल नाउन चाहिए तो जाहिर सी बात है आपका प्लूरल ही verb लगेगा। क्या कहा बाबू, प्लूरल ही आपका verb लगेगा। एग्जाम्पल भी दूंगा, लेकिन इसका एक कॉन्सेप्ट है, इसका एक Common Error है बहुत तगड़ा, वो चीज आपको पता होना चाहिए कि इसमें से Common Error क्या पूछेगा आपसे, इसका कॉन्सेप्ट क्या है। जैसा कि मैंने कहा कि Many वर्ड, Many वर्ड एक प्लूरल वर्ड है, तो प्लूरल नाउन दे दिया, प्लूरल आपका verb दे दिया। उसके बाद Many के बाद क्या Singular नाउन आ सकता है? बिल्कुल आ सकता है। Many के बाद भी Singular नाउन आ सकता है, लेकिन उसका एक कंडीशन है। एग्जाम में यही पूछेगा आपसे, आपके दिमाग में होगा कि सर Many तो एक प्लूरल वर्ड है तो प्लूरल ही नाउन चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। Many के बाद भी Singular नाउन आ सकता है और Singular verb भी आएगा। कैसे, यहां पर ध्यान दो। जैसा कि मैंने आपसे कहा Many प्लस या तो आपका आर्टिकल ए आएगा या फिर आर्टिकल एन आएगा। मैंने क्या कहा, Many के बाद, Many के बाद आपका आर्टिकल ए या फिर आर्टिकल एन, उसके बाद आपका कोई भी Singular नाउन। क्या कहा बाबू, Singular नाउन। एग्जाम्पल भी दूंगा, घबराओ नहीं भाई, एग्जाम्पल भी दूंगा। मैंने आपसे क्या कहा, Many के बाद आर्टिकल ए या फिर आर्टिकल एन, उसके बाद है Singular नाउन प्लस आपका Singular verb. क्या कहा जी, Singular verb. अब यहां पर अब एग्जाम्पल के माध्यम से पढ़ने का प्रयास करते हैं कि सर एग्जाम में जब आएगा तो हम पहचानेंगे कैसे कि इसका कॉन्सेप्ट क्या है। देखो मैंने यहां पर कहा जैसे कि many students, many students are coming, many students are coming. तो Many का अर्थ जो हुआ है वो प्लूरल फॉर्म में हुआ, यहां पर Singular नहीं बना। तो यहां पर क्या आपका स्टूडेंट्स, बहुत ज्यादा विद्यार्थी हैं, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या भाई आ रहे हैं। उसके बाद, उसके बाद मैंने क्या कहा, यदि मैं यहां पर ऐसे करता हूं Many आ स्टूडेंट, Many a student is coming, many a students is coming. और एग्जाम में आपको यही दे देगा कि मैनी के बाद ए कर दिया, यहां पर कर दिया स्टूडेंट्स, गलत हो जाएगा, गलत कॉन्सेप्ट हो जाएगा। लेकिन मैनी ए या फिर मैनी एन के बाद आपका क्या चाहिए, Singular नाउन चाहिए और Singular verb चाहिए। यही बहुत तगड़ा Common Error है। उसके बाद मैंने क्या कहा, यहां पर स्टूडेंट Singular है सर, इसका अर्थ क्या होगा? इसका तो अर्थ हो गया कि बहुत सारे विद्यार्थी आ रहे हैं, तो यहां पर क्या होगा, बहुत सारों में से कोई एक विद्यार्थी आ रहा है। क्या कहा बाबू, जो इसका अर्थ होगा ना, वो अर्थ होगा बहुत सारे विद्यार्थियों में से कोई एक विद्यार्थी आ रहा है, तभी तो आपका आर्टिकल ए लग रहा है। क्या कहा बाबू, तभी आर्टिकल आपका ए आता है, एन आता है। वो क्यों? जब Singular की बात होती है, जब किसी नाउन का Singular भाव होता है, Singular काउंटेबल नाउन होता है, तो आपका या तो आर्टिकल एन आएगा या फिर आर्टिकल ए आएगा। यदि आपकी साउंड कंसोनेंट है तो आर्टिकल ए, यदि आपकी साउंड वोवल है तो आपका क्या भाई, आर्टिकल एन। वो कैसे सर, देखो मैंने आपसे क्या कहा, यहां पर, यहां पर मैंने दूसरा लिया example, many an apple, many an apple is eaten by Ram. मैंने क्या कहा, many an apple is eaten by Ram, बहुत सारे सेबों में से कोई एक सेब राम के द्वारा खाया जाता है। मैंने यहां पर यह नहीं कहा कि many apples are eaten by Ram, मैंने ये नहीं कहा, मैंने कहा है कि many an apple, many an apple is eaten by Ram, के बहुत सारे सेबों में से कोई एक सेब, एक सेब राम के द्वारा खाया जाता है। लेकिन यहां पर क्या कहा मैंने, यहां पर कहा many apples, many apples are eaten, are eaten by Ram. तो बहुत सारे सेब, क्या कहा बाबू, बहुत सारे सेब, many apples, many apples are eaten by Ram, बहुत सारे सेब जो है यहाँ पर राम के द्वारा खाए जाते हैं। तो यहाँ पर मैनी का प्रयोग, मैनी के बाद यदि प्लूरल नाउन है तो Plural verb भी चाहिए, ये चीज आपको पता होना चाहिए। पढ़ा नहीं रहा, अभी कॉन्सेप्ट दे रहा हूं। यदि आपका कोई भी एग्जाम है, आपका SSC है, एचएसएससी है, CDS है, एनडी है, कोई भी एग्जाम है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ये आपको पता होना चाहिए। यदि मैनी के बाद आपका प्लूरल नाउन है तो प्लूरल verb चाहिए, प्लूरल नाउन तो Plural verb. यहां पर मैंने क्या कहा, यदि मैनी, मैनी के बाद आर्टिकल ए दे दिया या फिर आर्टिकल एन दे दिया तो आपका Singular नाउन Singular verb, यही बहुत तगड़ा Common Error है, पढ़ा नहीं रहा भाई, कॉन्सेप्ट दे रहा हूं। मैंने आपसे क्या कहा, मैनी ए स्टूडेंट, बहुत सारे विद्यार्थियों में से कोई एक विद्यार्थी इज कमिंग आ रहा है। उसके बाद मैनी एन एप्पल, बहुत सारे सेबों में से कोई एक सेब is eaten by Ram, Ram के द्वारा खाया जाता है। यहां पर मैंने क्या कहा, मैनी स्टूडेंट्स आर कमिंग, बहुत सारे विद्यार्थी आ रहे हैं, तो बहुत सारे में से एक नहीं आ रहा, बहुत सारे विद्यार्थी आ रहे हैं। उसके बाद मैंने क्या कहा, many apples are eaten by Ram, बहुत सारे सेब राम के द्वारा खाए जाते हैं। दिमाग में आया बात? तो यहां पर जो मैनी है वो Singular का भाव दे रहा है, यहां पर जो मैनी है वो प्लूरल का भाव, भाव दे रहा है। तो ये चीज आपको पता होना चाहिए। बहुत तगड़ा कॉन्सेप्ट है भाई, पढ़ाता नहीं, कॉन्सेप्ट देता हूं। Okay, thank you, take care.